दोस्तों वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों आपके प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका GOV News में। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार, today breaking news के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंची रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है, दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें। दोस्तों क्या चुनाव के बाद मायावती और अखिलेश यादव बीजेपी में शामिल होंगे? जी हां दोस्तों, कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने चुनाव बाद गठबंधन की संभावना की ओर इशारा करते हुए उन्होंने उम्मीद जताई है कि मायावती और अखिलेश यादव भाजपा में शामिल नहीं होंगे। राहुल गांधी ने यह भी कहा है कि चुनाव के बाद सप्रमुख सोनिया गांधी के अनुभव का फायदा उठाया जाएगा। उन्होंने कहा है कि मुझे नहीं लगता है कि मायावती, अखिलेश यादव तथा नायडू भाजपा में शामिल होंगे। जी हां दोस्तों, उन्होंने कहा है कि सोनिया गांधी जी और मनमोहन जी का अनुभव है, मैं नरेंद्र मोदी नहीं हूं कि चुनावी लोगों को दरकिनार कर दूं, हम सोनिया जी के अनुभव का फायदा उठाएंगे। प्रधानमंत्री पद के सवाल पर राहुल गांधी ने कहा है कि मैं बहुत स्पष्ट किया है, 23 मई के बाद जनता जो फैसला करेगी हम उसे स्वीकार कहेंगे, इससे पहले हम कुछ नहीं कहेंगे। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, भारत को बड़ी कामयाबी, कैलाश मानसरोवर बनेगा विश्व धरोहर, यूनेस्को ने दी मंजूरी। जी हाँ दोस्तों, भारत को कैलाश मानसरोवर के संरक्षण की दिशा में बड़ी कामयाबी मिली है। यूनेस्को ने कैलाश मानसरोवर भू क्षेत्र को विश्व धरोहर का दर्जा दिलाने की दिशा में सहमति दे दी है और इसे अंतिम मंजूरी भी दे दिया है। भारत इस मांग को दशकों से करता रहा है, जिसमें जाकर के अब कामयाबी मिली है। दशकों से जिस मांग को लेकर के भारत जद्दोजहद कर रहा था, आखिरकार उसमें यह बड़ी कामयाबी मिल ही गई। जी हाँ दोस्तों, कैलाश मानसरोवर जिसे हिंदू धर्म में पवित्र स्थान माना जाता है, इससे भू क्षेत्र की संरचना की दिशा में भारत की मांग पर यूनेस्को ने मुहर लगा दी। यूनेस्को ने इसे विश्व धरोहर का दर्जा दिलाने पर सहमति प्रदान करने के साथ ही अंतरिम सूची में भी शामिल कर लिया है। जो प्रस्ताव तैयार किया गया है उसके अनुसार अंतर्राष्ट्रीय महत्व वाले इस क्षेत्र को प्रकृति के साथ ही सांस्कृतिक श्रेणी की संरक्षित धरोहर का भी दर्जा मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, पवित्र कैलाश मानसरोवर भूक्षेत्र भारत, चीन और नेपाल की संयुक्त धरोहर है। इसे यूनेस्को संरक्षित विश्व धरोहर का दर्जा दिलाने के लिए चीन और नेपाल पहले ही इसके प्रस्ताव भेज चुके थे यूनेस्को को, और अब भारत भी इस दिशा में कदम बढ़ाते हुए अपने हिस्से का 7120 किलोमीटर वर्ग क्षेत्रफल वाले यूनेस्को के प्रस्ताव में मंजूरी करा ली है। इससे कुल इकतीस हजार दो सौ बावन वर्ग किलोमीटर वाला भाग यूनेस्को की अंतरिम सूची में शामिल हो गया है। अब भारत, चीन और नेपाल के साझा प्रयासों से कैलाश भू क्षेत्र की विश्व धरोहर का दर्जा मिलने से न सिर्फ समूचे भूक्षेत्र का विकास होगा, बल्कि कैलाश मानसरोवर यात्रा भी बेहतर होगी। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर, मोदी न बन सके प्रधानमंत्री तो मायावती अखिलेश यादव के बजाय ममता बनर्जी ही तय करेंगी कौन बनेगा प्रधानमंत्री। जी हां दोस्तों, आखिरी दौर के चुनाव से पहले ही कांग्रेस इस असमंजस में है कि नतीजे अगर दीदी के खिलाफ रहे तो उसका रोल क्या होगा। कभी वह मोदी को हटाने के लिए किसी का भी समर्थन देने के लिए बात करते हैं तो कभी गठबंधन की सबसे बड़े पार्टी को मौका मिलने की दुहाई देते हैं। उधर मायावती ने इधर उधर घुमाने के बजाय प्रधानमंत्री बनने के लिए सीधे दावेदारी ठोक दी है। लेकिन इन सभी कवायदों और अटकनों के बीच एक संभावना का चर्चा हो रहा है। अगर मोदी को किसी भी तरीके से बहुमत नहीं मिला तो वह उस स्थिति में किससे प्रधानमंत्री बनने का चांस ज्यादा है। अगर ऐसी स्थिति पैदा हो जाती है तो फैसला तक पहुंचने पर ममता बनर्जी सबसे अहम साबित होंगी। जी हां दोस्तों, एनडीए या उसकी अगुवाई वाली सरकार में यदि तय करें तो 23 मई की पहली संभावना यह बन सकती है कि नरेंद्र मोदी की अगुवाई वाले एनडीए को पूर्ण बहुमत मिल जाए। यह तभी होगा जब भाजपा की अपनी 240 से लेकर के 250 सीटें आए और अपने सहयोगियों को भी 25 से लेकर के 30 सीटें मिले। दूसरी संभावना यह हो सकती है कि एनडीए को 225 से 240 सीटें मिले और उसके गठबंधन के बाहर से एक दो पार्टियों की जुगाड़ करनी पड़ेगी। इसके लिए तेलंगाना के सीएम के चंद्रशेखर राव, टीआरएस और उड़ीसा के नवीन पटनायक का बीजू जनता दल और आंध्र प्रदेश के जगनमोहन रेड्डी का वाईएसआरसीपी इसमें नजर आ सकती है। अगर तीसरी स्थिति की बात करें तो भाजपा के पास अगर 200 से लेकर के 225 सीटें हो तब एनडीए को उसकी सहयोगी दलों को आगे भी जाना होगा और वहीं से उसके लिए मुसीबतें खड़ी हो जाती हैं और ऐसी संभावना पैदा होने लगती है जिससे मायावती को लगता है कि वह देश की पहली दलित प्रधानमंत्री बन सकती है। तथ्य यह भी है कि अभी जितने भी गैर एनडीए दल, कांग्रेस या दक्षिण भारत की क्षेत्रीय पार्टियां जिस कवायद में लगी हुई हैं, वह ऐसी संभावना मान करके ही अपनी अपनी गोटियां सेक रही हैं। जी हां दोस्तों, चौथा संभावना यह हो सकता है कि भाजपा को यदि 180 से 200 सीटें पर सिमट जाए या उसके लिए एनडीए के सहयोगियों के अलावा 50 से अधिक सीटें जुटाना आसान नहीं हो पाएगा। यहीं पर इस चुनाव का सबसे दिलचस्प पहलू सामने आता है, जिसमें भाजपा और कांग्रेस के बीच तीसरी सबसे बड़ी पार्टियों का रोल सबसे महत्वपूर्ण हो जाता है और वहीं प्रधानमंत्री की कुर्सी का भी दावेदार ठोक देता है। अगर सवाल उठता है कि भाजपा और कांग्रेस के बाद किस पार्टी के तीसरे नंबर रहने की संभावना है, तो इस बार उनचालीस सीटों वाले तमिलनाडु के पारस्परिक प्रतिद्वंदी अन्नाद्रमुक और द्रमुक इस बार सिर्फ 20-20 सीटें पर ही चुनाव लड़ रही है, लिहाजा इसका दावा कमजोर है। आंध्र प्रदेश में 25 और तेलंगाना में 17 सीटें हैं। वहीं वाईएसआरसीपी और तेलुगु के बीच लड़ाइयां हैं। तेलंगाना में केसीआर की पार्टी सारी सीटें जीत ले भी तो यह भी दावा कमजोर रहेगा। बिहार में 40 सीटें हैं और वहां जदयू 17 सीटें लड़ रही है चुनाव इस पर। इसी तरीके से कांग्रेस के गठबंधन के पास लालू यादव का आरजेडी 20 सीटों से चुनाव लड़ रहा है, लिहाजा इसकी संभावना भी कम ही कही जा सकती है। संभावना 80 सीटों वाले उत्तर प्रदेश में सपा और बसपा का गठबंधन है और दोनों 37 और 38 सीटों पर लड़ रही हैं। वास्तविकता यह है कि इस बार भाजपा और कांग्रेस के बाद ममता बनर्जी की तृणमूल कांग्रेस ही एक ऐसी पार्टी है जो गंभीरता से सबसे ज्यादा यानी कि 42 सीटों पर चुनाव लड़ रही है।
बेशक सपा और बसपा या अन्य दलों ने दूसरे राज्यों को भी उम्मीद खड़ी कर रही है, लेकिन वहां उसकी संभावना बिल्कुल ही नहीं बनती है। ऐसे में तीसरे दौर में तृणमूल कांग्रेस, बसपा और सपा सबसे आगे। अगर हम बात करें 2014 की, तो 2014 में चुनाव में भी ममता बनर्जी की टीएमसी पश्चिम बंगाल की 42 सीटों पर अकेले लड़कर के 34 सीटें जीती थी। अगर इस बार बीजेपी भी दीदी के गढ़ में सेंध नहीं लगा पाई तो टीएमसी पर परफेक्ट पिछली बार की तरह या उससे बेहतर होने की संभावना के इशारा किया जा सकता है। इस बार बीजेपी जितना जोर पश्चिम बंगाल में लगा रही है, उससे यह भी लगता है कि यूपी में सीटें घटने की संभावना की आशंका की भरपाई वह पश्चिम बंगाल से ही करने की कोशिश कर रही है। ऐसे में एनडीए को अगर बहुमत नहीं मिलता है तो इस बात की भी पूरी संभावना है कि पश्चिम बंगाल में भी उसके उम्मीदों पर पानी फिर सकता है। और पश्चिम बंगाल में यदि इस बार मोदी नहीं चले तो दीदी का मैजिक इस बार फिर से चल जाएगा। ऐसे में अगर दीदी खुद को किंग मेकर बनने के बजाय किंग बनाने की शर्त रख दे तो मोदी विरोधियों पार्टी के पास ज्यादा विकल्प ही नहीं बचेगा। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, बंद होने वाले हैं एटीएम, जानिए क्या क्या हो सकता है इसके बाद। जी हां दोस्तों, अब जहां देश में एटीएम ट्रांजैक्शन प्रतिदिन बढ़ रहे हैं, वहीं दूसरी ओर एटीएम की संख्या भी कम होती जा रही है। जी हां, आपको बता दें कि सख्त नियमों की वजह से देश में एटीएम चलाना काफी महंगा पड़ रहा है। यही वजह है कि अब सैकड़ों एटीएम के बंद होने का खतरा मंडरा रहा है। यदि ऐसा होता है तो इसका असर पूरे देश की जनता पर होगा, क्योंकि लोगों को कैश निकालने में काफी ज्यादा परेशानी का सामना करना पड़ता है। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि एक रिपोर्ट के अनुसार रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के कुछ सख्त नियमों के चलते बैंकों और एटीएम मशीनों को लेकर के कुछ जरूरी बदलाव करने पड़ रहे हैं। इस कारण बैंकों और एटीएम को काफी बड़ी राशि खर्च करनी पड़ रही है। इन्हीं सारी चीजों के चलते प्रतिदिन एटीएम मशीनों की संख्या में कमी होती जा रही है। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि एटीएम मशीनों के कम होने के बावजूद भी लगातार ट्रांजैक्शन की संख्या बढ़ती जा रही है। यदि एटीएम मशीनों में कमी का सिलसिला ऐसा ही चलता रहा तो इसका असर पूरे देश के लोगों पर होगा और इसके साथ ही लोग कैश नहीं निकाल पाएंगे। जी हां दोस्तों, आरबीआई के रिपोर्ट के अनुसार देश में एटीएम से ज्यादातर ट्रांजैक्शन होने के बाद भी पिछले दो साल में एटीएम की संख्या में कमी आई है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के मुताबिक ब्रिक्स देशों में भारत ऐसा देश है जहां प्रतिदिन लगभग एक लाख लोगों पर कुछ ही एटीएम है। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि सीएटीएमआई ने पिछले साल यह चेतावनी दी थी कि साल 2019 में भारत में आधे से ज्यादा एटीएम बंद कर दिए जाएंगे। उस समय एससीआर द्वारा अपनाई गई यह बात कि करीबन देश में करीबन दो लाख अड़तीस हजार एटीएम है, जिसमें से करीबन एक लाख तेरह हजार एटीएम मार्च 2019 में बंद किए जाने थे। आपको बता दें कि आरबीआई के ड्यूटी गवर्नर आर गांधी ने एटीएम मशीनों के बंद होने की वजह से बारे में बताया है कि एटीएम ऑपरेटर उस बैंक के इंटरचेंज फीस वसूलते हैं जिसका इस्तेमाल किया जाता है।
इस फीस का इस्तेमाल होने की वजह से एटीएम की संख्या में कमी आ रही है। दोस्तों यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंचती रहे। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, स्वामी असीमानंद ने कहा मुसलमान भारत के लिए समस्या है। जी हाँ दोस्तों, स्वामी असीमानंद ने कहा है कि मुसलमान न सिर्फ भारत बल्कि विश्व के लिए समस्या है। स्वामी असीमानंद को अजमेर दरगाह, मक्का मदीना और समझौता एक्सप्रेस बम ब्लास्ट के केस में बरी किया जा चुका है। उन्होंने एक इंटरव्यू के दौरान कहा है कि जिस तरीके से मुसलमानों की जनसंख्या बढ़ रही है और जिस तरीके से वे पूरे विश्व पर नियंत्रण कर रहे हैं, जिस तरीके से मुसलमान मानते हैं कि लोग कुरान में विश्वास नहीं करते हैं, उन्हें जिंदा रहने का हक नहीं है, उसी तरीके से यह भारत और पूरे देश के लिए बहुत बड़ी समस्या बन चुके हैं मुसलमान।